Maharashtra में स्पेशल असेंबली सेशन बुलाकर मराठा समाज को 10 परसेंट रिजर्वेशन दिया गया था, जो कि अब हाईकोर्ट में चैलेंज किया गया है। सीनियर एडवोकेट गुणवंत सदावर्ते इस वक्त हमारे साथ में है। किन आधारों पर आपने इस पूरे जो सर दिया गया रिजर्वेशन इसको चैलेंज किया?
देखिए, हम 2014 से हम इस विषय में लड़ रहे हैं। डॉक्टर जयश्री पाटिल के जी के पिता डॉक्टर लक्ष्मण राव पाटिल जो स्वतंत्र सेनानी थे, वो भी लड़े थे। दूसरी बार उनकी देहांत के बाद डॉक्टर जयश्री पाटिल लड़ी, जिसके अंदर जयश्री पाटिल वर्सेस जो मुख्यमंत्री Maharashtra राज्य जो सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट दी, उस जजमेंट में स्पष्ट तौर के ऊपर मराठों को जो है पिछड़ा मानने से नकार कर दिया गया था। उसी के साथ अल्ट्रा वायरस डिक्लेयर कर दिया गया था। उसके बाद जो है भारत की संसद ने जो है अमेंडमेंट की 105वीं, जिसे हम कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट कहते हैं। उसके बाद जो है राज्य सरकार ने फिर से एक बार पेंडिंग क्यूरेटिव पिटीशन रहते हुए एक्स्ट्रा जुडिशियल अफेयर करते हुए जो है दस फीसदी आरक्षण देने की मराठों को बात चलाई और वो बात चलाते समय स्पेशल सेशन बुलाया गया। कोई एक्स्ट्राऑर्डिनरी सर्कमस्टेंसेस नहीं है। बोगस तरीके से सर्वे सर्वेक्षण किया गया। हमने कंप्लेंट की, वो कंप्लेंट के ऊपर कोई नजरअंदाजी कर दी गई, उसकी कोई सुनवाई नहीं कर दी गई, नेचुरल जस्टिस वायलेट किया। आज खुले वर्ग के लिए सिर्फ अड़तीस टक्के जगहें बचती है खुले छात्रों के लिए। ये सीधा सीधा डिस्क्रिमिनेशन है। पचास टक्के के ऊपर आरक्षण नहीं जाना चाहिए, स्पष्ट तौर पे कहा गया है। भारत रत्न डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने भी कहा था कि मेजोरिटी आरक्षण नहीं होना चाहिए। ये सारों चीजों को ध्यान में मद्देनजर जो है, जो यहाँ के विपक्ष है, जो राष्ट्रवादी कांग्रेस की, कांग्रेस के आला नेता शरद पवार जब केंद्र में मंत्री थे, उस समय उन्होंने कहा था कि मराठों को आरक्षण कैसा दिया जा सकता, नहीं दिया जा सकता। फिर भी जब वो सत्ता में नहीं है तो वो सत्ता की गलियारियां ढूंढने में लगे हैं और उन्होंने Maharashtra में एक तरह से जो है अशांत करने का उनके अपने लोगों से माध्यम से चलाया। और उसके मद्देनजर आज की जो विद्यमान सरकार है, जो शिंदे फडणवीस जी की सरकार है, उन्होंने ये आरक्षण दस टक्के दिया। वो वो आरक्षण जो है कॉन्स्टिट्यूशनल मैंडेट के खिलाफ है, वो आरक्षण जो है फ्रॉड विद द कॉन्स्टिट्यूशन है, वो आरक्षण जो है खुले वर्ग के ऊपर अन्याय है। ब्राह्मण हो, क्षत्रिय हो, ठाकुर हो, गुजराती हो, मारवाड़ी हो, तमिली हो, कोई भी हो, और जो ये जो सारा वर्ग है, जो खुला वर्ग है, जो जो ओपन टैलेंट है, वो टैलेंट को कहीं ना कहीं जो खत्म करने की कोशिश, नाजायज नाजायज कोशिश चलाई है, उस कोशिश को नाकामयाब करने के लिए जो खुले वर्ग के हित में, भारत के हिंदुस्तान के प्रभु श्री रामचंद्र के विचारों के हित में और वो शक्ति के साथ हम माननीय उच्च न्यायालय में खड़े हैं आरक्षण की राजनीति को रद्द करने के लिए।
एक बार आरक्षण रिजेक्ट किया गया, उसके बाद फिर से Maharashtra सरकार ने दिया है। क्यों लगता है आपको मजबूर है सरकार मराठाओं को आरक्षण देने में?
देखिए, तीन बार हुआ है अभी ये पहली बार नहीं है, अब ये तीसरी बार की कोशिश है। अभी देखिए, वोट बैंक पॉलिटिक्स है। विपक्ष के नेताओं ने उस तरह का जो है सत्ता में नहीं रहने के बाद उस तरह का माहौल क्रिएट किया। जो उद्धव, उनकी गर्दन को बहुत तकलीफ थी, 124 जो है कष्टकरी आत्महत्या किए थे जो स्टेट ट्रांसपोर्ट, जब उनको समय नहीं मिला था, फिर भी गर्दन गर्दन इनकी तुरंत सीधी हो गई जब ये सत्ता के गलियारों से उतर गए। फिर ये जो शरद पवार जी मंत्री थे, जब उनको नहीं लगता था, ये विपक्ष वालों ने एक टेम्पो बनाया, एक प्रेशर बनाया मराठा ग्रुप में का। अल्टीमेटली राज जब विपक्षी बोलने लगा और सरकार के अंदर भी बड़े पैमाने पे आज भी देखेंगे आप, उप मुख्यमंत्री भी दो है, उसके अंदर के एक मराठा है, मुख्यमंत्री मराठा है, बड़े जो जो हम जिसे कहते हैं रेवेन्यू मिनिस्टर मराठा है, बड़े पैमाने पे मराठा लोग हैं। और ये कहीं ना कहीं वोट बैंक विपक्ष न ले जाए और विपक्ष ये चाहता है कि जो सत्ताधारी है वो न ले जाए। ये दोनों के गड़बड़ी के अंदर खुले वर्ग, जो ब्राह्मण हो, ठाकुर हो, क्षत्रिय हो, जो भी हो, जो टैलेंट है, उनके ऊपर कुल्हाड़ी मारने का काम चल रहा है और ये कुल्हाड़ी नहीं मारने दी जाएगी। ये प्रभु श्री रामचंद्र का देश है, ये प्रभु श्री रामचंद्र का Maharashtra है, बाबा बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर जी का Maharashtra है, ये नहीं चलेगी। ये ये जो जो कोई वो वो क्या बोलते हैं, वो तुतारी तुतारी जो मिली है शरद पवार की, ये तुतारी जो है, ये तुतारी कहीं ना कहीं उनके विचार, वो तुतारी के तोड़ मरोड़ देने के लिए हम हम जो है माननीय उच्च न्यायालय में गए हैं।
कहीं ना कहीं ये बात आप मानते हैं कि मनोज Jarange Patil को जिस तरह का समर्थन मिल रहा है वो विपक्षी पार्टियां यानी कि शरद पवार, Uddhav Thackeray से मिल रहा है।
देखिए, Uddhav Thackeray हो, शरद पवार हो, ये जिस तरह से गंदी राजनीति कर रहे हैं आरक्षण की, आरक्षण को लेकर, ये कोई भी हिंदुस्तानी, कोई भी संविधानवादी आदमी मंजूर नहीं करेगा। लेकिन ये विपक्ष के जो शरद पवार पॉलिटिक्स जिसे कहते हैं, जब वो सत्ता में नहीं रहते हैं तो इस तरह के, के वो खेल खेलते रहते हैं। उसमें का ये खेल का एक गेम है और ये गेम का एक प्यादा की तौर के ऊपर कुछ लोग, जैसे आपने नाम लिया, ये लोग उनके प्यादे हैं।
और मंडे को आप मेंशनिंग करने वाले हाईकोर्ट में।
देखिए, ये तो एट द फेस, हम कहते हैं at the face ultra vires है। सुन लो सरकार, आज भी मौका है, बिल को वापस ले लो, सेशन चल रहा है तो आपका कानून वापस ले लो, नोटिफिकेशन वापस ले लो। अरे जहां पर इसी माननीय उच्च न्यायालय ने प्रमोशन रिजर्वेशन के ऊपर अपनी बात कह दी है, अभी तक इत, बाकी दूसरे वर्गों को प्रमोशन रिजर्वेशन के ऊपर कोई सहूलत नहीं मिली है, वहां पर तुम मराठाओं को रिजर्वेशन प्रमोशन भी देने की बात कह दी हो इस कानून में, एट द फेस ये अल्ट्रा वायरस है। ये सारे चीज देखते हुए हमको लगता है कि हम जो है आने वाले मेडिकल के छात्रों का एडमिशन हो, इंजीनियरिंग के छात्रों का एडमिशन हो, करीबन मेरे मालूमात से थर्टी थाउजेंड टीचर्स का रिक्रूटमेंट है और आने वाले चुनाव, ये दोनों की बातें जिस तरह से जयश्री पाटिल जी के केस में हमने सुप्रीम कोर्ट के सामने रखा था, उसी तरह से जैसे स्टे मिला था उसी तरह से हम ये सारी चीजें रखेंगे और हम कोर्ट से गुहार लगाएंगे कि राजनीति करने की इजाजत है डेमोक्रेसी में, आरक्षण को लेकर गंदी राजनीति करने की इजाजत नहीं है और खुले वर्ग के ऊपर का अन्याय कोर्ट ना सहन करे और स्टे दे, इसलिए हम जल्दी से जल्दी जो है मेंशनिंग मंडे के दिन करेंगे।
धन्यवाद। तो बिल्कुल मराठा आरक्षण दिया गया, उसके बाद कोर्ट में चैलेंज किया है। मराठा आरक्षण का मुद्दा आने वाले समय में Maharashtra में फिर से एक बार गर्मा सकता है। कैमरा पर्सन किरण सपकाल के साथ मुस्तफा शेख, aaj tak.